पूरे दिन उत्रा भारपद नक्षत्र में चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी सनी देव है आज के जन्मेजादक सुन्दर सारीरिक रूप से मजबूत साक्तिक धनी और सत्रूओं को परास्त करने वाले होते हैं ऐसे जाब तक उधार हिर्दय वाले, समाज के प्रेमी, सोच विचार कर कारे करने वाले, स्वतंत्र विचार धारा वाले, इस्त्रियों दोरा विशे सम्मान प्राप्त करने वाले, परंतुब अकसमात, हानी के शिकार और सत्रूं से चिंता ग्रस्त रहने वाले भी होते हैं। ऐसे जातक दूइसे प्रतिष्टित होते हैं और समाज के अस्तम्भ कायम होते हैं जदि सहयोगी लगन रहा ब्रिहस्पती और सनी की इस्तिती अनकूल रही तो पून सफल होंगे चंद्रमा आज पूरे दिन मीन राशी में ही चलते रहेंगे जिसके राशी स्वामी ब्रिहस्पती देव हैं आज के चंद्रमा पर ब्रिहस्पती की पंचम द्रिष्टी और राहू की नवम द्रिष्टी कायम रहेगी जिससे समय समय पर उचित दिशा निर्गेस मिलता रहेगा विभागी सहयोग और सरकारी कामकाज में सफलता मिलेगी प्रतिनिधित्य करने का मौका मिलेगा और कारे की अधिक्ता बनी रहेगी ग्यावसाई कुन्नती में बड़े बुजुर्गों का सहीयो कायम रहेगा नेक नियती और सकारात्मत विचार से पूरे दिन सफल होते जाएंगे आज का दिन कुछ विशेस है आज सूरी ब्रिश्चिक रासी से निकल कर धनू रासी में प्रवेश कर जाएंगे जिसको धनू संकरांती कही जाती है आज के दिन विशेस ध्यान दखें उधारी में किसी को धन ना दें संकरांती की वजह से आज के दिन दिया गया उधार जल्दी वापस नहीं मिल पाता है साथी साथ आज उत्तरा भादपद नक्षत्र है ऐसे नक्षत्रों में धन देना भी नहीं चाहिए अन्यथा धन की वापसी कराने में विवाद, अनावर्सक, लड़ाई, जगड़े और मुकदमे का मुकदमे तक की स्थिती भी हो सकती है नाना प्रकार की यड़ चने आ सकती है और संबंध भीगड सकते हैं साथानी अपेच्छी थे आज सायंकाल साथे चार बज़े से छे बज़े तक किसी नए काम की शुरुवात नहीं करनी चाहिए अन्यथा बिवादित होने या काम के अप्रत्यासित रुप से रुकने कांदेशा बनता है ऐसे समय में किया गया कोई भी अनुबंध असफल हो सकता है मेश राशी के जात्कों के लिए पिछले दिनों की चली आ रही जटिलताओं में सुधार होगा आत्म विश्वास में विद्धी होगी और कारेच छेटर सकारात्मक पहल जारी रहेगी घरेलू तनाव और अविश्वास की इस्तिती में भी सुधार मिलेगा साजेदारी के कामों में लाभ की इस्तिती पैदा होगी और आर्थिक छेटर में सहयोग मिलेगा कारी और जनाव में कुछ नए अध्याय जुरेंगे और विकास की दर्थ तीब्र होगी सरकारी कर्मचारियों के आत्मिश्वास में दिध्य होगी और अकसमात लाव के अवसर मिलेंगे मिद्याथियों को अध्यान अध्यापन में सफवता मिलेगी और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा साथे यात्रा के दोरान अपवयाय की इस्तिती संभावित है और वहां सावधानी से चलाएं प्रिष्रास के जात्रों के लिए आज का दिन कारय छेत्र के सुधार और विकास के परती केम्वीत मुए अभिकारियों का सही होगा प्यच्छित मात्रा में मिलता रहेगा अपने कारी ओजनाओं में आवसक बिशा निर्देश लावदायक सिद्ध होगा रुके हुए काम संपन्ध होंगे और आखिक लावमन मुताबिक मिलता रहेगा मकरफास संपन्धी आवसक सावधानी लखनी चाहिए संतान संपन्धी दायित की पूर्टी होगी विद्यातियों के लिए आज का दिन सफलता दायक रहेगा अध्यान अध्यापन में प्रियास जारी रखें और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा मित्तुन रासी वाले जात्कों के लिए कारे छेतर में चली आ रही रुकावटें दूर होंगी अधूरे कारे पूरे होंगे और नए प्रस्ताव सामने आएंगे प्रतियोगी भावना विक्सित होगी नए कार्योजनाव में साजेदारी लावदायक रहेगी और कुछ कामों में संबन होने से आपके आत्म बिश्वास में ब्रिध्धी होगी संबन्दित मामलों में यातरा भी संभावित है अचानक आर्थिक लाव संभव है सही योगियों के साथ मानसिक तालमेल में कमी और स्वास संबंधी मामलों में सुधार का संक्यत भी मिलता है हलाकि विद्याथियों के लिए आज का दिन उत्तम होगा सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी साथी धार्मिक भावना में विद्धी होगी और देवदर्शन के योग बनते हैं करक राज़ के जात्मों के लिए अनावर्सक चिंता और मानसिक जटिलताओं का दौर जारी रहेगा कुछ द्योशन के प्रती मन ससंकित रहेगा मगर आंतता सफलता मिलती जाएगी ब्यावसाइक सुधार और कारेच्षेत के प्रती दक्षता बढ़ी रहेगी निध्याथी अध्यापन में प्रयास जारी रखें सफलता मिलेगी निजी निवेश के लिए आज का दिन उचित होगा संबन्धों की मधूरता कायम रखें और वाहन सालधानी से चलाएगी सिंग रासी के जात्मों को कारेच्षेत में सफलता मिलेगी और आठिक लाव के नए आउसर सामने आएगे सकारात्मक सोच उरजावान बनाएगा और कारेच्षेत की छमता में बिद्धी होगी रुके हुए काम संपन होगे नई कार्योजनाव और साजेदारी के कामों के लिए समय अनकूल रहेगा और संबन्धित मामलों में यात्रा का संकेत मिलता है आठिक लाव के इस्थिती मन मुताविक बनी रहेगी विद्ध्याथियों को सिक्षा प्रत्योगता में सफलता मिलेगी और वयवाहिक प्रयास भलिभूत होंगे मगर वाहन सावधानी से चलाएं और स्वास संबन्धियावसक सावधानी बनाए रहेगे कन्या राशी के जात्कों के लिए आज का दिन मिला जुला रहेगा मगर कारेच छेत्र में मन मुताविक सफलता मिलती जाएगी और आठिक वक्ष मजबूत रहेगा साजेदाजी के नए प्रस्ताव लावधायक होंगे नीजी निवेश अनकूल रहेगा मगर मा के स्वास्त की चिंता लगी रहेगी और कुछ कामों में रुकावट संभाव है हाला कि सकाराद्मक उर्जा साथ लेगी और कुछ प्रयास साथक होंगे विद्याथियों के लिए आज का दिन सामान वहेगा अध्यन अध्यापन में प्रयास जारी रखे पारिवार एक सुक शांती के लिए सवहाद पूर्ण माहौल और रचनात्मक प्रयास अपेक्षित है तुला राशी वाले जात्कों के लिए चंद्रमाद छठमे भाव में चर रहे हैं और मन के कारक हैं मगर कारेच्षित के उतार चलाव और ध्रमात्मक इस्तिती में सुधार होगा रचनात्मक प्रयास और दिढ़िच्छा सक्ती बरकरार रहेगी कारी ओजनाओं में पैदा हो रहे ही जटिलताओं को सुल्जाने में सफल रहेंगे साथ ही नई कारी ओजनाओं के लिए अधिकारियों का सहीयोग और आवशक दिशा निर्देश मिलता रहेगा आर्थिक लाव की स्तिती मन मुताविक बनी रहेगी बिद्यात्यों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा रचनात्मा प्रयास फलिभूत होंगे नए रिष्टों के लिए वैवाहिक मामले सफल रहेंगे साथ ही कारी छेत्र में सचेत्र हैं दोसा रोपर की संभावना बनती है ब्रिश्चिक राशी वाले जात्मों के लिए पारिवारिव सुख संती में बिध्धियोगी पहले की चली आ रही परेशानिया तनाव और मानसिक जटिलताओं से रहात मिलेगी कुछ बहु प्रतिक्षित काम पूरे होंगे और आपके आपनी श्वास में बिध्धियोगी नई कारिव जगाओं के लिए आज का समय अनकूल रहेगा आपके दिड़ हिच्छा सकती और आपनी श्वास से सफलता हासिल होगी और प्रतियोगी भावना विक्सित होगी विध्याथियोगी आज का दिन अनकूल रहेगा आपके परिश्रम का पूरा लाग मिल सकता है निजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा मगर स्वास संबन्धी जटिलताओं का संकेत मिलता है साधानी अपेक्षित है धनुरासी वाले जात्कों के लिए आज का दिन कारेच शेत्र में होने वाले प्रियासों और उसके प्रती सफलता की और संकेत करता है आपके मेहनत का पूरा फॉल मिलता जाएगा चंद्रमा के चौथे भाव में होने से सासन सताव अधिकारियों से सकारात्मा पेरणा और सफलता की उमीद बुनती है मगर नई कार्योजनाओं और साजेदारी के प्रस्ताओं में सावधानी अपेचित है नीजी निवेस के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा विद्याथियों को अध्यान अध्यापन में सहीयोग और सफलता मिलेगी प्रयास जारी रखें वैवाहिक प्रयास पलिभूत होंगे साथ ही वाहम सावधानी से चलाएं मकर राजिके जात्कों के लिए चंद्रमा पराकरम भाव में चल रहे हैं किये गये प्रयास साथक होंगे और सनी के नक्षरत की भून का मन मुताविक आथिक लाव के लिए संकेत करती है साथ ही आपकी वाणी किसी को प्रभावित करने के लिए सक्षम होगी नेतित करने की छमता का विकास होगा आपके कारेच छेत्र के कुछ अधूरे काम पूरे होंगे अधिकारियों की सक्रिय सहभागिता बनी रहेगी आथिक लाव की स्थिती मन मुतादिक बनी रहेगी विद्याथियों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा सक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिल सकती है आर्थिक छेत्र में आने वाली अर्चने दूर होंगी और संगर्स की इस्थिती में सुधार होगा। काम करने के प्रतीजर हिच्छा सकती और उत्साह बना रहेगा। आर्थिक लाव मन मुताविक मिलता जाएगा और नई योजनाओं से संबंदित यात्रा का योग बनता है। पारिवारिक सलाह लावदायक सिद्धोंगी साजेदारी के कामों में लाव संबाव है। विध्यात्यों के लिए आज का समय सहयोगी रहेगा। सफलता के लिए प्रयास जारी रखें। कुछ रुकी होई विवादी दियोजनाएं भी संपन्द हो सकती हैं और वयवाहिक मामले फलिबूत होंगे। विभागी सहयोग और प्रशाजनिक छेद्र से आर्थिक लाव की उम्मीद बनती है। मीन राश्य के जात्कों के लिए आज का समय महत्पूर निर्णे लेने के लिए सफलता दायक रहेगा। आंचाही यात्रा भी संभावित हैं मगर कुछ मामलों में ब्रिहस्पत्री का सहयोग आर्थिक लाव और आपनिश्वास को सुद्रण बनाने में मददगार होगा। विभागी कर्मचारियों और सासन सत्ता का सहयोग भी कायम रहेगा मगर धन संभन्धी लेन देन में सावधानी बरतें और अधिक जोखिम वाले आथिक निर्णे सावधानी पूर्वक लेने चाहिए। हाला कि कारी और जनाव की सकारादमक पहल जारी रहेगी विद्याथियों को अध्यान अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी प्रयास जारी रखें और स्वास संभन्धी आवसक सावधानी बनाए रखें। आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाएं।